Hello guys, welcome back to our channel that is Career Wave, and today we are about to discuss something that is a gentle reminder for you all of you guys. अगर आपने अभी तक फॉर्म नहीं भरा है COMMON CADRE का तो ध्यान रखिए कल आपकी लास्ट डेट रहने वाली है, मतलब 4 सितंबर इज द लास्ट डेट। तो उससे पहले या आज या कल में या मॉर्निंग तक ले आप फॉर्म अपनी जरूर भर लें। और ध्यान रखें कि ये नोटिफिकेशन है COMMON CADRE वाले बैच के लिए और साथ साथ में बाकी और जो संबंधित फॉर्म जो आए थे, चाहे वो ऑफिस असिस्टेंट हो चाहे लॉ ऑफिसर हो, इन सबको मिला करके ये बात कही जा रही है। नेक्स्ट थिंग, ये जॉब बड़ी ही अपॉर्चुनिस्टिक है, यानी कि इसमें केवल ग्रेजुएशन की रिक्वायरमेंट है COMMON CADRE में, कोई भी परसेंटेज हो कोई भी एज हो चलेगा, बस आप ग्रेजुएट होने चाहिए। आखिरी साल जो आपका है, मतलब मैक्सिमम एज है ओपन कैटेगरी के लिए था 27 ईयर्स और ओबीसी के लिए 30 और एससी एसटी के लिए 32 ईयर्स रहा है। तो हमें लगता है ये सारी चीजें आप जानते होंगे। That means आपको ये फॉर्म जरूर भरना चाहिए फीमेल कैंडिडेट्स के लिए, और जितने भी लोग एआई से अप्रेंटिस किए उनके लिए तो फॉर्म ऑफ कोर्स फ्री है, तो you should be filling that for sure. कुछ चीजों के बारे में हम लोग और बात करेंगे, जैसे फॉर एग्जांपल कई सारे डाउट्स आप लोग के हमारे यूट्यूब चैनल्स पे हर वीडियोस में पॉपअप हो रहे हैं और कई सारे कॉल्स भी आ रहे हैं, तो we will be discussing one by one all of them. पहली चीज है एसएससी एसएससी वाली कि हाई स्कूल है में क्या भरें, इंटर में क्या भरें। तो जाहिर सी बात है अगर आपने हाई स्कूल और इंटरमीडिएट करा है that means you should be filling up SSC in high school and HSC in intermediate. Next thing is कि अगर आपने डिप्लोमा किया है, for example if you have done the polytechnic in something, that means you should be filling up diploma, D I P L O M A, diploma, that is the word that you should be filling. इसके बाद में है अगर मान लीजिए आप अभी पास आउट ही नहीं हुए ग्रेजुएशन में, या पास आउट हो चुके हैं बट आपके MARKSHEET में मंथ ही मेंशन्ड है, ईयर खाली मेंशन्ड है, यानी डेट का डे जो है वो मेंशन नहीं है, in that case you should be checking on any random number of the same month. यानी जो चीज मेंशन्ड है वो आप लेंगे और एक रैंडम नंबर आपको लेना पड़ेगा डेट, क्योंकि एक्सेप्ट करने के लिए आपको कोई स्पेसिफिक डेट लेना पड़ेगा। अगर आपके MARKSHEET में स्पेसिफिक डेट मेंशन नहीं है, in that case you should be checking on any random number, and for my suggestion 7th of that month is a genuine idea. Next thing is कि अगर मान लीजिए आप अभी अपीयरिंग हैं, यानी कि मान लीजिए आपके अभी रिजल्ट नहीं आए हैं, डिक्लेयर ही नहीं हुए, ऑल दो हो सकता है एक साल पहले ही आप पास आउट हो चुके हैं, in that case also you will be filing up as a appearing candidate. Okay, अगर मान लीजिए आपके एग्जाम तक आपके पास में डिग्री नहीं आती है, आपके MARKSHEET भी नहीं आती है, then there is no issue of worrying. Reason ये है कि आप अपने कॉलेज या यूनिवर्सिटी से जब लेटर हेड पर लिखवा कर लेके जाएंगे तो ऑफकोर्स वो मान्य रहेगा डीवी के टाइम पे। ओके, और वैसे जहां तक एआई का सवाल है, वो चाहती है कि डीवी के टाइम पे आप सारे डॉक्यूमेंट्स प्रोड्यूस करके लेके जाएं, यानी रियल वाले, असली वाले आपके पास उस समय हों। नेक्स्ट है MARKSHEET डेट इशू। MARKSHEET में जो डेट वाला इशू है वही चीज जो हमने आपको बताई कि डेट अगर आपके MARKSHEET में मेंशन नहीं है, इन that case जिस दिन भी जिस मंथ में भी आपका MARKSHEET डेट रिजल्ट डिक्लेयर हुआ था वही वाला डेट लेंगे। वैसे MARKSHEET में मंथ या ईयर मेंशन होगा तो उसी ईयर का कोई भी जिस मंथ में आपका डिक्लेयर हुआ था और एक रैंडम डेट उस दिन का उस मंथ का आप चुनेंगे। ओके।
नेक्स्ट डाउट आया था कि ब्लू या ब्लैक वाला इशू, कि सर मैंने ब्लू या ब्लैक, ब्लैक की जगह पे ब्लू कलर से DECLARATION भर दिया या ब्लू कलर से साइन भर दिया, आप क्या करूं? तो 99.9% ऑफ द केसेस ये रिजेक्ट नहीं होता है फॉर्म इस केस पे, यानी एक्सेप्ट हो जाता है और शायद इशू आपको नहीं आएगी। बहरहाल आप चाहें तो एक बार एआई हेल्प डेस्क से ज़रूर कॉन्टैक्ट करें ताकि आप श्योर रहें इस बात के लिए, लेकिन हमें नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा इशू इस बात को लेकर के आने वाली है, तो निश्चिंत रहें, पढ़ाई पे ध्यान दें। सर्टिफिकेट्स की बात करें, अगर आपने मान लीजिए स्टेट सर्टिफिकेट है, that is of course valid, और अगर आपने उसको सेंट्रल लेवल फॉर्मेट पे आपने अप्लाई किया नहीं आया तो परेशान होने की बात नहीं, आपके पास स्टेट लेवल का तो होना ही चाहिए। अगर आपने अभी तक नहीं भरा तो ज़्यादा परेशान मत होइए, आप भरिए अपने कास्ट कास्ट से, अपने RESERVATION कोटा से आप फिलअप करिए। डीवी के टाइम पे it's up to them कि वेदर they choose और नॉट, लेकिन अभी जो आपके हैं हाथ में है वो तो करिए ही, क्योंकि अगर हमने जिस दिन एग्जाम का नोटिफिकेशन आया था उस दिन हमने आपको बताया था कि अप्लाई कर दीजिए इसी फाइनेंशियल ईयर, यानी कि एक अप्रैल के बाद का होना चाहिए, लेकिन आप लोग भाई मानते कहाँ हैं। तो जिन लोगों ने माना है उनके लिए अच्छी बात है, जिनने भी नहीं माना है don't worry for that, apply from your category. अगर हो जाता ठीक है, नहीं होता तभी कोई दिक्कत नहीं, ओपन में तो आप चुने ही जाएंगे। ओके, सर्टिफिकेट अगर अप्लाई किया है दो चार दिन लेट हो जाता है तो भी वैलिड नहीं होगा। चार जुलाई, चार सितंबर is the last date, उसके पहले का ही सर्टिफिकेट आपका इशू हुआ होना चाहिए। कुछ कैंडिडेट्स कहते हैं कि सर अगर बाद में कर लें, डीवी के टाइम पे ले जाएं तो माना तो इसी फाइनेंशियल ईयर के जाएगा, तो उसमें भी एक हलफनामा लगता है और बाद में लोग अप्लाई कर लेते हैं, बाद का सर्टिफिकेट लेके जाते हैं और कह देते हैं कि पुराना वाला सर्टिफिकेट हमारा इसी साल का था बट बाई मिस्टेक वो खो गया था, तो हमने उसके रिन्यूअल के लिए अप्लाई किया है और ऑफकोर्स ये आ गया है, तो थोड़ा सपोर्टिंग एविडेंस दे देते हैं तो काम बन जाता है, बहुत ज़्यादा परेशान होने की बात नहीं है। अगली बात क्या है, फादर्स नेम मिसमैच, यानी कुछ बच्चों ने कहा कि सर देखिए मेरे हाई स्कूल के MARKSHEET में फादर का नाम ये है और वही मैंने भर दिया है, लेकिन आईडी प्रूफ्स वगैरह में उनका नाम कुछ और आ रहा है, यानी उसमें नाम मिसमैचिंग है। ध्यान रखें अगर आपके आईडी प्रूफ्स में डीएल में कहीं भी कोई भी नाम हो डजेंट मैटर, आपके टेंथ के जो MARKSHEET में मेंशन नेम है, मैट्रिक मैट्रिकुलेशन में आपके जो पापा पिता का नाम मेंशन है, माता का नाम मेंशन है, that is the final call, वही होना चाहिए। और रही बात की अगर मान लीजिए सर आईडी प्रूफ मांग लिए तब क्या करेंगे, तो आईडी प्रूफ के लिए टेंशन मत लीजिए, विद इन फाइव डेज वो अप्रूव होकर के करेक्ट हो जाता है। तो आपका डीवी जब आएगा टाइम तो आपको आइडिया भी लग जाएगा क्या हो रहा है क्या नहीं होने वाला है, गाइडलाइन भी आती है, चेकलिस्ट भी आती है, उसके हिसाब से आप उस समय करेक्ट कर लेंगे, उसके कोई टेंशन नहीं लेना है। बशर्ते आपके MARKSHEET वाला नाम, टेंथ वाले MARKSHEET में जो नाम है पापा का, वही नाम, नाम पिता माता का होना चाहिए। फिजिकल फिटनेस को लेकर के कोई क्राइटेरिया मेंशन नहीं है, सिक्योरिटी पोस्ट में जरूर रहेगा, लेकिन COMMON CADRE के बाकी सारे पोस्ट के लिए कोई ऐसी मैंडेटरी नहीं है, यानी कि अगर आप फिजिकली कोई भी चीज में अनफिट हैं that doesn't mean कि आप उससे बाहर हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं COMMON CADRE। हाँ, कुछ स्पेसिफिक पोस्ट में, पोस्ट में हो सकता है आपसे मांगा जाए फिजिकल फिटनेस वगैरह, लेकिन उसके लिए घबराने की बात नहीं है, उसमें नहीं एलिजिबल होंगे, बाकी पोस्ट में तो एलिजिबल होंगे। यानी COMMON CADRE में कई सारे पोस्ट हैं, लगभग बारह तेरह के आसपास में है, जिसमें सात तो मेंशनड है आपके नोटिफिकेशन में, तो परेशान होने की बात नहीं है, भरिए आप, कोई फर्क नहीं पड़ता आप कितने लंबे हैं, कितने नाटे हैं, कितने मोटे हैं, कौन सा डिजीज है। बेसिक डिजीज में कोई दिक्कत नहीं होती। क्रोनिक डिजीज के केस में फॉर एग्जाम्पल एड्स, एच आई वी, या फिर आपके शुगर बहुत ज़्यादा क्रोनिक लेवल पे शुगर हो गया हो, थर्ड स्टेज कैंसर हो, इन सभी केसेस को छोड़ करके आम बीमारियों के लिए कोई विशेष दिक्कत नहीं होती है।
नेक्स्ट है एच SSC और IPS. There are several of candidates they are asking that कि पेपर का लेवल क्या होगा, SSC लेवल का होगा या आईपीएस लेवल का होगा। तो मैंने कई बार वैसे डिस्कस किया है, ध्यान रखें पेपर जो होगा वो आपका AAI लेवल होगा, ना ये लेवल ना ये लेवल होगा, कौन सा लेवल, AAI लेवल ही होता है। और एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया कई बार एग्जाम करा चुकी है। एक बार अगर आप प्रीवियस ईयर पेपर मेरे रिक्वेस्ट पे जाकर के एक बार देख लेंगे, प्रीवियस ईयर पेपर कोई सी ATC वाला, AO वाला, फायर अफसर वाला, Technical वाला, कोई पोस्ट देख लीजिए, उसमें से नॉन टेक वाला पोर्शन देखेंगे तो आप आएंगे। इवन इसी साल का देख लीजिए जो फेब में आया था, एग्जाम हुआ था इक्कीस फेब को, वही वाला पेपर देख लेंगे, you will find out कि जो मेंशन है syllabus उसी एकदम एग्जैक्ट एक एक वर्ड, एक एक मतलब कॉन्सेप्ट पे आपको क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है। और आपको एक आइडिया भी लग जाएगा कैसा मिलेगा, आपको ये भी आइडिया लग जाएगा सेटिंग अरेंजमेंट आता है कि नहीं, ये भी आपको ये भी आइडिया लग जाएगा साइंस आता है कि नहीं, पॉलिटी आती है कि नहीं, क्या आता है क्या नहीं आता है, और वो कैसे अपने syllabus से संबंध रखता है। तो एक बार थोड़ा सा अपने एंड से रिसर्च कर लें अगर आपको थोड़ा भी कहीं डाउट हो रहा है, परेशान या पैनिक होने से बचे, ओके। तो ध्यान रखें SSC या आईपीएस दोनों पैटर्न नहीं, AAI का पैटर्न रहेगा। ऑफकोर्स कुछ आईपीएस के भी कंटेंट आने वाले हैं और SSC के भी syllabus आने वाले हैं, तो एक अलग syllabus हो गया फिर तो, है ना। दूसरी बात यह रही कि सेक्शनल कट ऑफ रहेगा कि नहीं, sectional cut off of course नहीं रहेगा। हाँ, सेक्शनल अलॉटेड टाइम का एक चांस बन सकता है कि हो सकता है सेक्शनल टाइम ही रहे, यानी आप बीच में अगर आपके पास समय कम पड़ता है या किसी सेक्शन बच जाता है तो आप हो सकता है उस टाइम को आप दूसरे सेक्शन में यूज ना कर पाए, ऐसा संभावना थोड़ा सा है, तो कोशिश करें कि प्रैक्टिस करते रहें, ओके, कि सेक्शनल टाइमिंग हो सकता है एक इशू बन के आपके सामने आए, लेकिन वैसे कोई खास ऐसे तो कोई प्रमाण नहीं है। तो ये रही आपके सारे डाउट्स और ये बात हो गई अपने कौन से अपने कोर्सेज की। ध्यान रहे ये लास्ट कॉल है, अगर आपको एडमिशंस लेने हैं कोर्सेज में, जाहिर सी बात है लेट काफ़ी हो चुका है, अब और लेट ना करें। अगर आप अब ज्वाइन भी करें तो कोशिश करें कि वीडियो लेक्चर्स जो आपको आते हैं कॉन्सेप्ट उनको ना देखें, प्रयास करें कि ई बुक्स देखें, मतलब अपना लेक्चर पीडीएफ देखें, then afterwards assignment question thirty करें, फिर फोर्टी क्वेश्चन आपके सेक्शनल मॉक के करें। सेक्शनल मॉक्स में ज़्यादातर पार्ट में जो आप लोग को एरर्स लेके आते हो वो एरर नहीं मिलते हैं बाद में, वो रहते करेक्ट ही हैं। तो instead of bringing that in my attention एक बार ज़रूर थोड़ा सा क्रॉस चेक कर लेंगे, आप पाएंगे कि सही रहते हैं। हाँ, कभी कभी ऐसे केसेस आ जाते हैं कि हज़ार दो हज़ार के क्वेश्चन में एक आध दो क्वेश्चन हो सकता है बाय मिस्टेक या रैंडम ऑप्शन आ गया, तो in that case you will bring that to in our attention and we will be improving it as आप। सेकंड, किसी ने बच्चे ने कहा कि सर 120 क्वेश्चन है आपके मॉक्स में, नहीं 150 क्वेश्चन है हर मॉक में, एकदम EXAM PATTERN पे जैसे है उसी लेवल पे है। हिंदी में ऑफकोर्स जो इंग्लिश की तुलना में थोड़े से कम मॉक्स हैं, जो कि क्योंकि लेट से लॉन्च हुआ था, तो धीरे धीरे करके हर हफ्ते में हम लोग पाँच पाँच उसमें इंक्रीज कर रहे हैं। हर चैप्टर पे ही मॉक है, हर सब्जेक्ट का मॉक है, इसका मतलब इतने मॉक्स हैं जो आपको टेक्स्ट बुक या किसी भी प्लेटफॉर्म पे, अड्डा पे या किसी प्लेटफॉर्म पे आपको शायद वो, अ, से ज़्यादा मॉक्स आपको मिल जाए। हो सकता है बाकी प्लेटफॉर्म भी ज़्यादा दे दें, I am not, uh, ask, uh, saying anything about like that. मतलब ये है कि आपको जितनी भी मॉक्स की ज़रूरत होगी उससे कहीं ज़्यादा मॉक आपको अपने प्लेटफॉर्म में मिलेगा, लेकिन ज़्यादा मॉक मॉक खेलने के चक्कर मत पड़ें, हर चैप्टर पे एक मॉक लगाएं जैसे syllabus बढ़ रहा है। अगर मान लीजिए आप अभी कोर्सेज ज्वाइन कर रहे हैं तो आप क्या करें, तो डेली मैथ्स का एक चैप्टर कवर करें, मैथ्स का डेली एक चैप्टर कवर करें, उस पर असाइनमेंट, उस पर मॉक, उस पर PDF, lecture PDF, that means at least of hundred question you should be doing from that chapter, जो कि दो घंटे ढाई घंटे का काम होगा। उसके बाद में रीजनिंग एक घंटे दें, फिर आप इंग्लिश में इंग्लिश को अपने लगभग आधे घंटे से चालीस मिनट दें, यानी क्वेश्चन लगाने में, एंड then ऐसे ही जीएस पे एक घंटे दें। तो आप पाएंगे कि लगभग पाँच से छः घंटे में आप दिन में डेली काफ़ी क्वेश्चन कर पा रहे होंगे। और ऑफकोर्स जब दिन में अगर मैथ्स से सौ क्वेश्चन कर लिया, रीजनिंग पे आपने साठ पचास साठ क्वेश्चन कर लिए, फिर आप इंग्लिश पे ऐसे कर रहे हो, तो आप पाओगे कि आपका मतलब कॉन्फिडेंस आज के बारह दिन बाद, यानी बारह चैप्टर जब आप कवर कर लोगे तो उसके बाद में आपका कॉन्सेप्ट कॉन्फिडेंस अलग ही लेवल पे होगा। घबराएं नहीं अगर आपको क्वेश्चन याद नहीं आते अगले दिन, टेंशन मत लीजिए, सब कॉन्सेप्ट जो फीडर आता है, जब एग्जाम में क्वेश्चन दिखता है सीधा हिट हो जाता है कि यही वाला तो है, ठीक है, तो उसका कब टेंशन मत लें। लास्ट में हम लोग सितंबर एंड के बाद से, यानी कि अक्टूबर फर्स्ट डे से हम लोग चलाते हैं प्रैक्टिस सेशन, जिसमें हम लोग आपको देंगे पीडीएफ, कंसाइज पीडीएफ्स, जो कि आपके खास करके रिवीजन नोट्स होंगे, प्लस आपकी रीजनिंग वीजनिंग चार छः सात पेज में से कवर हो जाएगी, मैथ्स का फॉर्मूला बुक आ जाएगा, तो बहुत सारी चीज़ें, बाइट्स मिल जाते हैं आपको जीएस में, जो कि मेन मेन पार्ट्स के एसएसए के सिंगल सिंगल पेजेस होते हैं, और वो क्वाइट हेल्पफुल रहेंगे, काफ़ी हेल्पफुल आपके लिए रहेंगे। आप परेशान एकदम मत होइए। और उस टाइम पे डेली हम लोग प्रैक्टिस सेशन चलाएंगे, तो इतने क्वेश्चन आप डेली करेंगे और मिक्स में क्योंकि वो सब होंगे, तो आपको अपने आप तीन चार दिन बाद से कॉन्फिडेंस आना शुरू हो जाएगा और आप हमसे कहीं ज़्यादा कॉन्फिडेंट नजर आएंगे और ज़बरदस्त झंडे गाड़ के आएंगे। तो घबराने की बात नहीं है, समय कम है, तो अगर आप इनरोल अगर होने का विचार है आपका तो आप कर लें, अगर हो चुके हैं then of course practice शुरू कर दें। अब नोटिफिकेशन और इन सब चीज़ों से थोड़ा सा ऊपर आएं, कौन कराएगा एग्जाम डजेंट मैटर, पहले पहले पढ़ना शुरू कर दें, ठीक है, वो सब हम लोगों पे छोड़ दें, हम लोग को रिसर्च करने दें अगर आप हमारे साथ में जुड़े हुए हैं तो। अब बाकी अगर कोई भी बात ऐसी होती है we will be updating you first, okay. तो ये अपना कोर्स का सिनेरियो था। और लास्ट कि अगर मान लीजिए आप चाह रहे हैं कि इनरोल करना, there is a coupon code known named as free CC, जो कि अब प्रोवाइडर से हम लोगों ने काफ़ी दबाव डाल के निकलवाया था रक्षाबंधन के बाद से कि भाई देखो ऐसा है कि लास्ट डेट है, लास्ट कॉल है, तो इसलिए वो जो आपका डिस्काउंट वाला पार्ट था वो चल रहा है फ्री सीसी, आप इसको अप्लाई करेंगे and you will be getting of course some huge discount in that section. अगर कोई डाउट होती है, कुछ भी होती है, then you of course you can call us, जब चाहें तब आप कॉल करते हैं दिन में और आपकी बात भी हो जाती है। बस ये है थोड़ा सा कि नियमित रहें, कॉन्फिडेंट रहें और थोड़ा थोड़ा करके ही सही पढ़ते रहें। जब आप एक अचानक से अपनी हैबिट बदल रहे हैं तो जाहिर सी बात शुरुआत में समस्या आएंगी। अभी से शुरू कर रहे हैं, जाहिर सी बात तीन चार दिन लगातार पाँच छः घंटे बैठने की कोशिश करें, तीन चार दिन के बाद में आप पाएंगे कि आपकी आदत तो बन रही है और धीरे धीरे करके सब होता रहेगा। तो परेशान एकदम नहीं होना, बहुत कूल तरीके से। देखो डर आएगा अगर आप इस सीरियस एग्जाम को लेकर के, डर आना स्वाभाविक है और डर आएगा तो घबराना नहीं है, बस इतना डर ना हो कि आप पढ़ाई ना कर पाए। अगर ऐसा होता है then of course call us. Okay, so that was all for the day. Wish you the best, all the best. Don't forget to fill up the form, don't forget to check out your form that you have already filled, कि वो सब कुछ करेक्ट हो, हर चीज़ क्लियर हो। अगर कोई मिस्टेक आपको ऐसी मिल मिलती है, फॉर एग्जांपल कई बच्चों ने कहा कि सर मैं डिक्लेरेशन में थंब भर दिया हूँ, अब क्या कोई दिक्कत होगी? ऑफ कोर्स दिक्कत होगी। कैसी क्वेश्चन आप कर रहे हैं, जाहिर सी बात है आप डिक्लेरेशन में थंब भर के आए हैं, थंब वाले डिक्लेरेशन भर के आए हैं, तो आप कैसे बायोमेट्रिक क्रॉस करेंगे वहां पे?
जाहिर सी बात है ऐसी चीज़ों में आप दोबारा से फॉर्म जनरेट भर दें। अगर आपको डाउट लगता है कि सेम नंबर मेल आईडी से भरने में दिक्कत है तो आप दूसरा मेल आईडी नंबर कर दीजिए, उसमें कौन सी लड़ाई वाली बात है, क्यों परेशान होना है, दूसरे नंबर और मेल आईडी बना के भर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। हमें पता है कि आपके घर में कम से कम छः सात नंबर होंगे, मम्मी पापा भाई बहन आप, आपके ही अकेले के तीन चार होंगे, है ना, अलग अलग ओकेजन पे आप यूज़ करते होंगे, वो तो सब जान ही रहे हैं, है ना, अलग अलग आईडी बना करके हमें ही मैसेज करते रहते हो आप लोग। तो दैट मीन्स कि आपको एक आइडिया है, थोड़ा सा लॉजिकल होइए, डर से थोड़ा सा ऊपर उठिए और मेहनत पे ध्यान दीजिए। Okay, wish you the best, bye bye.